तो यार रॉ के एक ही एपिसोड के अंदर इतने सारे सरप्राइज हमें मिल जाएंगे ये नहीं सोचा था। यहाँ पे Finn Balor बन चुके हैं यूएस चैंपियन। इसके अलावा यार एज का अपोनेंट रसलमेनिया के लिए हमें पता चल चुका है और दो बड़े सुपरस्टार्स ने यहाँ पे हील टर्न ले लिया है रसलमेनिया से पहले। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को, शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो को जरूर देखना। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो यार सबसे पहले हम आते हैं Demean Priest और Finn Balor के यूएस चैंपियनशिप मैच के ऊपर। अब यार ये एक टाइटल मैच था तो यहाँ पे हमें एक फाइट तगड़ी देखने को मिलने वाली थी, एक मैच तगड़ा देखने को मिलने वाला था और यहाँ पे हुआ भी ऐसा ही। Demean Priest कभी आगे लग रहे थे तो कभी Finn Balor आगे लग रहे थे, लेकिन लास्ट में यहाँ पे फिनिशिंग मूव देकर Finn Balor बन गए नए यूएस चैंपियन। लेकिन बात यार यहीं पे ख़त्म नहीं होती है। Demean Priest ने अपने यूएस चैंपियनशिप हारने का जिम्मा पहले तो क्राउड को दे दिया और उसके बाद सीधे Finn Balor के ऊपर अटैक कर दिया। अब आते हैं यार सबसे बड़ी और इंपॉर्टेंट न्यूज़ के ऊपर, जो कि था एज का अपोनेंट कौन होने वाला है रसलमेनिया के अंदर। तो यार मैंने अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि शायद वो एजे स्टाइल हो सकते हैं और ऐसा ही हुआ। यहाँ पे एजे स्टाइल आते हैं और इसके बाद एज और एजे स्टाइल के बीच में कन्वर्सेशन होती है। एज बोलते हैं यहाँ पे कि ये एक ड्रीम मैच था जो कि मैं भी चाहता था और फैंस भी चाहते थे और यार यकीनन ये एजे स्टाइल के लिए भी एक ड्रीम मैच था। इसके बाद यार एज यहाँ पे टीज करते हैं एजे स्टाइल को और बोलते हैं कि मेरे को पुराना वाला फिनोमिनल एजे स्टाइल चाहिए, ना कि ओमोस के ऊपर डिपेंडेबल वाला एजे स्टाइल चाहिए। और फिर यार यहाँ पे एज जो है अपना हाथ बढ़ाते हैं आगे हाथ मिलाने के लिए एजे स्टाइल से और यहाँ पे फिर वो हमला कर देते हैं एजे स्टाइल के ऊपर। अब यार यहाँ पे एजे स्टाइल काउंटर अटैक करते ज़रूर हैं और अपनी फिनिशिंग मूव देने ही वाले होते हैं एज को, लेकिन वो काउंटर अटैक कर देते हैं और ऐसी जगह पे चोट मारते हैं एजे स्टाइल के कि फिर वो रिकवर ही नहीं हो पाते। और इस तरीके से यार यहाँ पे एज का यार यहाँ पे हमें सरप्राइज हील टर्न देखने को मिला है रसलमेनिया से पहले। तो यार ये बिल्कुल एक ड्रीम मैच था और इसका फ़ायदा यहाँ पे WWE को तो होगा ही, इसके साथ ही एजे स्टाइल के करियर को भी इससे बड़ा पुश मिलने वाला है। आप लोगों को क्या लगता है प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।